मैं तो बल्कि हमेशा ये कहता हूँ आपको भी कुछ चाय वाला चाहिए यहाँ पे Pakistan में भी, क्योंकि आपको हार्वर्ड कैम्ब्रिज वालों ने अभी तक बैंकरप्सी दी है, इसके अलावा कुछ नहीं। दूसरा, इस वक्त अगर भारत के हवाले से चीजें, इलेक्शन वहां गर्मा गर्मी चल रही है और आज की जो सबसे बड़ी खबर आई है कि वहां पे केजरीवाल साहब को अरेस्ट कर लिया गया है, माइंड बना लिया है, पूरे भारत ने माइंड बना लिया कि Modi is coming back और they will keep growing the way they are growing, इसमें कोई शक नहीं। इस, और मैं समझता हूं कि uh, इस वक्त भारत की तरक्की जो है वो it is contingent on the on on Modi साहब। बल्कि इस वक्त मैं कई आर्टिकल पढ़ता रहता हूं, इसके बाद जो दूसरे रिप्यूटेबल जिन्होंने बेस्ट परफॉर्म किया है वो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं।
वो आप भारत में गए हुए थे, जैसे अभी बातें चल रही हैं कि मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि जैसे ये कांग्रेस के साथ या आम आदमी पार्टी के साथ, और कल आपको पता है कि वहाँ कांग्रेस में, अमेरिकी कांग्रेस में भी india की बात हुई है, और यहाँ पे इवन के वो उस कांग्रेस में ये डिस्कस किया गया कि वहाँ सी डबल ए के ऊपर क्वेश्चन हुए। तारड़ साहब, आपको क्या लगता है नरेंद्र मोदी साहब का जो वापस आना is must for India's growth? क्या अगर नरेंद्र मोदी वापस आते हैं तो ही india की ग्रोथ है? क्या इंडियन एस्टैब्लिशमेंट ये सोच चुकी है या प्लान कर चुकी है तारड़ साहब कि अगर नरेंद्र मोदी नहीं आती तो भारत की जो तरक्की है उसका पहिया रुक सकता है? जो कॉन्टिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज होती है तारड़ साहब, जब भी कोई गवर्नमेंट होती है, अब 10 साल वो रहे, 10 साल में उन्होंने बहुत ट्रांसफॉर्मेशन की, 250 मिलियन लोगों को पावर्टी से निकाला and that was multi dimensional poverty, ये स्टैटिस्टिक्स बताए जाते हैं। क्या नरेंद्र मोदी का आना ही भारत की तरक्की है? क्योंकि जिस तरह ये कांग्रेस आम आदमी पार्टी के साथ किया जा रहा है, it tells के वहां पे एस्टैब्लिशमेंट ये समझती है कि सम हो जो भी हो मोदी साहब आए, that is the only way India तरक्की करेगा। आप तो हो के आए हैं, इस पर जरा थोड़ा कमेंट करें प्लीज।
चीमा साहब, मैं समझता हूँ भारत की तरक्की जो है इस वक्त उसको स्पीड अप करना, इसके बुनियाद तो 1991 में इसमें नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह साहब ने रखी थी, उसके बाद वाजपेयी साहब ने, और कंटिन्यूटी आई है। आज की भारत की तरक्की का मैं क्रेडिट बिल्कुल मोदी साहब को दूंगा, उनके उनके बगैर ये पॉसिबल नहीं थी। और दूसरा, अगर भारत भारत उससे पहले कोलिजन गवर्नमेंट्स होती थी, और दूसरा चीमा साहब मैं कहूंगा जहां भी कोलिजन गवर्नमेंट्स होती हैं दुनिया की किसी जगह पे, वहां तरक्की नहीं होती, वो एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं। मैं यहाँ के कांग्रेस की मिसाल लेता हूँ, टूटी फूटी इस वक्त अक्सरियत हासिल है रिपब्लिकन पार्टी को हाउस के अंदर, कांग्रेस में, सेनेट के अंदर उनके पास नहीं है, कुछ भी नहीं कर रहे, सारा दिन एक दूसरे के साथ लड़ते हैं, एक भी तरक्याती काम नहीं हो सका, बहस बराए बहस पार्टी लॉयल्टी के ऊपर जाके सारा दिन लड़ते रहते हैं। सफर कौन करता है? मुल्क सफर करता है, कंट्री सफर करता है, वोटर सफर करते हैं, जनरल मैसेज सफर करते हैं। मेरे ख्याल में ना सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट ने वहां माइंड बना लिया है, पूरे भारत ने माइंड बना लिया कि Modi is coming back और they will keep growing the way they are growing, इसमें कोई शक नहीं। इस, और मैं समझता हूं कि uh, इस वक्त भारत की तरक्की जो है वो it is contingent on the on on Modi साहब। बल्कि इस वक्त मैं कई आर्टिकल पढ़ता रहता हूं, इसके बाद जो दूसरे रिप्यूटेबल जिन्होंने बेस्ट परफॉर्म किया है वो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं। लोग कई ऐसी बातें करते हैं कि he may be the successor of Modi साहब और उनका भी उनकी भी परफॉर्मेंस है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि मैं इस दफा देख कर आया हूँ कि यूपी के अंदर छह नए एयरपोर्ट बन रहे हैं और उनकी भी परफॉर्मेंस जबरदस्त है। He is dedicated person. मैं इस इस दफा जब भारत गया तो कई लोगों के साथ डिस्कस किया। हम बार बार मैं कई दफा कहता हूँ तालीम तालीम तालीम, लेकिन कई चीजों के लिए तालीम नहीं, performance, dedication, patriotism is very important. तो वो that is what is given by Modi to the nation. और वो दूसरी चीज जो जिस बंदे में देख रहा हूँ वो मैं योगी साहब, यूपी वाले, उनके पीछे भी लोग हैं। और अल्टीमेटली जब भी आप बात करते हैं तो आप ये सोचना, कई लोग जो है Pakistan में बैठ के इस चीज को भूल जाते हैं कि the majority of population in India they are Hindus. So वो अगर इकट्ठे होते हैं तो उनके लिए अच्छा है, आपको नहीं पसंद तो आपको ना आए, क्या फर्क पड़ता है आपका, आपकी ओपिनियन का। मैं तो बल्कि हमेशा ये कहता हूँ आपको भी कुछ चाय वाला चाहिए यहाँ पे Pakistan में भी, क्योंकि आपको हार्वर्ड कैम्ब्रिज वालों ने अभी तक बैंक्रप्सी दी है, इसके अलावा कुछ नहीं। लेकिन चीमा साहब ये नई डेवलपमेंट है इस वक्त जो आप हम बात कर रहे थे। दूसरा, इस वक्त अगर भारत के हवाले से चीजें, इलेक्शन वहां गर्मा गर्मी चल रही है और आज की जो सबसे बड़ी खबर आई है कि वहां पे केजरीवाल साहब को अरेस्ट कर लिया गया है शराब के वहां पे लिकर के ठेके देने पे। पहले दो लीडर उनके पहले ही जेल में थे, सूर्या और जय, लेकिन आज उनके ऊपर एक नई एलिगेशन लगा। पहली एलिगेशन तो मौजूद थी, साथ ही कांग्रेस ने अपना, उन्होंने अपने रिजर्वेशन का इजहार किया है कि हमारे जो अकाउंट हैं जो कि तकरीबन उनके बल्कि उनकी state sixteen point thirty two million dollar है उनके, सोलह मिलियन डॉलर है जो उन्होंने होल्ड कर लिए, जिसपे इस वक्त जो उनके कांग्रेस के लीडर हैं उन्होंने कहा कि 20 percent Indian they vote for us but we even then don't have two rupees to spend on something. तो इसमें मुझे जब भी ऐसी चीज को देखता हूं तो मुझे साथ ही इलान मस्क जो है वो याद आ जाते हैं। खासकर उन्होंने आज से कुछ हफ्ता पहले एक ट्वीट किया था, उन्होंने कहा कि दुनिया के हर कंट्री के अंदर एस्टेब्लिशमेंट स्ट्रांग हो चुकी है, गवर्नमेंट स्ट्रांग हो रही है। जिस तरह मैं अब कांग्रेस के अकाउंट सीज कर लिए गए, अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उनके, उनको कहा गया चार सौ पैंसठ मिलियन डॉलर आप जमा कराएं। अगर वो जमा कराते हैं तो उनके पास तो पैसे ही नहीं बचेंगे इलेक्शन लड़ने के लिए। इसी तरह का मिले जुला जो इजहार है वो कांग्रेस पार्टी भी कर रही है कि हमारे अकाउंट सीज कर लिए गए, हम इलेक्शन किस तरह लड़ेंगे।
अमेरिका जो है वो भारत के साथ खड़ा हो गया है और ये जो रिसेंटली india चाइना का मसला हुआ जिसमें प्राइम मिनिस्टर Modi अरुणाचल प्रदेश गए और वहां पे जाके एक टनल का इफ्तिताह करके आए थे, तो चाइना ने स्टेटमेंट दी कि नरेंद्र Modi को वहां नहीं आना चाहिए था। तो जिस पे आज अमेरिकन ने कल ये कहा है कि ये india का एरिया है और india को हक है कि वो जिधर मर्जी जाए। तारड़ साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और
सबसे पहले तो मैं वो सीला टनल के हवाले से बात करूंगा। कुछ चाइना को जो रिजर्वेशन थी उस पर वो समझते थे कि उस टनल की वजह से ट्रूप्स जो है, ट्रूप्स का बॉर्डर पे फ्रंट पे आना जो है वो स्पीड अप हो जाएगा, उन्हें उन्हें एतराज था। और दूसरा आपने देखा होगा कि अग्नि फाइव का तजर्बा किया गया और उसके बाद दस हजार ट्रूप्स मजीद बढ़ाए गए भारत की तरफ से, और दूसरी तरफ से कराकोरम रीजन के अंदर उन्होंने वहां पे लाइव एक्सरसाइजेस की एंटी एयरक्राफ्ट अग्नि फाइव का जो उसको उन्होंने काउंटर करने के लिए, इन सारे अंडर गिवन सर्कमस्टांसेस। और फिर उसके बाद मैं एक और बात यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, आपको याद होगा कि शायद कुछ दिनों पहले अमेरिकन, हमने भी बल्कि बात की थी कि अमेरिकन इंटेलिजेंस ने कहा है कि जी India चाइना कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, और आज उनकी ये सपोर्ट करना, चीमा साहब ये ज़हन में रखें कि इस वक्त अमेरिकन ये चाहती हैं कि उनकी जंगें कोई और लड़े। आ, अब वो चाइना को भी वो जिस जिस तरीके से वो भारत के करीब ज्यादा से ज्यादा आते रहे हैं माजी में और अपना वो एक प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश करते रहे, डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट साइन करते रहे भारत के साथ, उसमें बिल्कुल ये क्लियर नजर आ रहा है कि अमेरिका ये चाहता है कि जो भारत है वो चाइना के गले पड़े और अपनी इकानमी। और दूसरा सबसे बड़ी बात यह, दो चीजें मजीद ऐड करना चाहूंगा, वेस्टर्न सिविलाइजेशन को 8.4 परसेंट इंडियन ग्रोथ भी जो है वो भी आंखों में खटकती है, वो भी खटकती है। और तीसरी चीज उसमें यह है कि जो डिफेंस में खासकर डिफेंस को जिस तरह अगले दिन गयाना ने दो तैयारे खरीदे भारत से, भारत अफ्रीका में असला बेच रहा है, तो आप इस वक्त अमेरिका जो भारत है वो अमेरिका का कंपटीशन बन चुका है। तो अल्टीमेटली आपको एक वार बेस इकानमी हो, एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स हो, तो उनकी उनकी दो ख्वाहिशात तो सामने नजर आएंगी कि एक तो एक तीर से दो शिकार किए जाएं, भारत को चाइना के गले डाला जाए तो चाइना की इकानमी भी रुक जाए और भारत की इकानमी भी रुक जाए, और जो इनके अपने हालात खराब हैं तो ये कैचअप कर जाए।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताएं, अपनी राय ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि latest वीडियो आप तक पहुंच सके। जैसा कि हमने इस वीडियो में देखा कि sajid tarar और कमर चीमा ने बातें करी india के करंट टॉपिक्स के ऊपर, जैसे कि जो इलेक्शन भी नज़दीक आ रहा है और उस पर जो sajid tarar ने बताया कि कैसे जो Modi जी है हाल ही में 10 सालों में जो काम किया है उसके अकॉर्डिंग वही जीतेंगे और जो केजरीवाल है वो अरेस्ट भी हो गए हैं। साथ ही में जो sajid tarar ने यह भी बताया कि कैसे किसी देश को चलाने के लिए बड़ी-बड़ी डिग्रियों की ज़रूरत नहीं होती है। Modi जी जो कि एक आम आदमी थे, पॉलिटिक्स के अंदर आकर और उन्होंने पूरे india का नक्शा ही बदल दिया। India की जो डेवलपमेंट का राज है वो Modi जी ही है। साथ ही में sajid tarar ने भी बताया कि पूरे जो india है उन्होंने अपना माइंड बना लिया है कि Modi ही को वोट देना है और Modi ही जीतेगा। साथ ही में बात करते हुए उन्होंने ये भी बताया कि कैसे जो चाइना ने जब Modi जी अरुणाचल प्रदेश गए थे तो उसका विरोध किया था, तो जो अमेरिका है उनका भी रिएक्शन आया है और अमेरिका ने कहा है कि जो अरुणाचल प्रदेश है वो पूरा का पूरा india का ही पार्ट है। इसके ऊपर भी उन्होंने बातचीत करी। साथ ही में कमर चीमा और sajid tarar ने यही बताया कि मोदी के बाद योगी जी शायद पीएम बनेंगे और उनका जो काम है उनकी सराहना भी करी कि कैसे जो डेवलपमेंट यूपी के अंदर हो रहा है वो पूरे india के अंदर उसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो हमें कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताएं, अपनी राय ज़रूर दें। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।